प्रिय दोस्तों नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे W कहाँ silent hota hai। W कहाँ silent hota hai। देखिए, यदि W के बाद आर हो, यदि W के बाद आर हो तो W silent होगा, और W के पहले एस हो, यदि W के पहले एस हो तो भी W silent होगा। एक बार फिर से, यदि W के बाद आर होगा तो W silent होगा, यदि W के पहले एस होगा तो भी W silent होगा। उदाहरण के लिए देखिए, W कहाँ silent hota hai। W के बाद आर हो तो W silent hota hai। जैसे W R E N, यहाँ पर ध्यान से देखिए, W के बाद आर है तो यहाँ पर W को नहीं पढ़ा जा रहा, क्यों? क्योंकि यहाँ पर W silent होगा, तब इसे पढ़ते हैं रेन, क्योंकि W के बाद आर है तब हम इसे पढ़ेंगे रेन। दूसरा देखिए, W के बाद आर है तो W को नहीं पढ़ा जा रहा क्योंकि यहाँ पर W silent है, तब इसे पढ़ते हैं रॉन्ग, रॉन्ग। और इसकी दूसरी परिभाषा थी W के पहले एस हो तो भी W silent hota hai। देखिए, W के पहले एस हो तो भी W silent होगा। उदाहरण के लिए देखिए, यहाँ है आंसर, यहाँ W से पहले एस है तो W को नहीं पढ़ा जाएगा, क्यों? यहाँ पर W silent है, तब इसे पढ़ेंगे आंसर। और दूसरा है W से पहले एस है तो W को नहीं पढ़ा जा रहा, तब इसे पढ़ते हैं सोल्ड। प्रिय दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। Thank you, have a nice day.